Hello students, students, आज हम NCRT textbook page number 216 के demanding numerical score को solve करेंगे. तो हमारा question number 4 जो है उसमें क्या है? How can C resistances 2 ohm, C ohm and 6 ohm are connected to give a total resistance of 4 ohm and 1 ohm. Given क्या है? अगर हम solution देखें तो हमें given है 3 resistors ठीक है? 3 resistances given है जिसमें R1 कितना given है? 2 ohm, R2 क्या है? 3 ohm और R3 क्या है? 6 ohm, ठीक है? अब क्या है? Question में पूछा गया है कि इन तीनो resistances को हम किस तरीकी से connect करें? कि हमें जो total resistance मिले, वो 4 ohm मिले और 1 ohm मिले. तो देखते हैं, अगर हम series combination में इनको connect करते हैं, तो हमें क्या मिलेगा? 3, 2, 5, 6, 11 ohm. मतलब, हम इनको series में तो नई connect करेंगे. अगर हम इनको parallel में connect करें, तो parallel में हमारा क्या हो जाएगा? 1 upon 2, plus 1 upon 3, plus 1 upon 6. अगर हम 6 LCM लेने, तो यहाँ 3, 3, plus 4, plus 1. मतलब, 6 upon 6, 1 ohm आजाएगा. मतलब, 1 ohm को get करने के लिए हमारा B बाला तो आजाएगा. कि 1 ohm गेट करने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा? इन तीनों को parallel combination में connect करना पड़ेगा. लेकिन 4 ohm ना, अगर हम इनको series में connect करें, तो भी हमारा 4 ohm नहीं आ रहा है. और parallel में connect करने तो हमारा 1 ohm तो आ रहा है, लेकिन 4 ohm नहीं आ रहा है. मतलब, 4 ohm को get करने के लिए हमें इनने series parallel combination देना पड़ेगा. ठीक है, अगर हम इन वाला solve करें, तो क्या है हमारा 2 ohm? अगर हम 1 upon 3 plus 1 upon 6 करते हैं, तो हमें 2 मिलता है. और 2 ohm प्लेस 2 ohm क्या हो जाएगा हमारा 4 ohm. Means, हमें 4 ohm को get करने के लिए R2, R3 को क्या करना पड़ेगा? parallel combination में connect करना पड़ेगा. और जो भी हमारा total resistance आएगा, उसको R1 के साथ series combination देना पड़ेगा. तो हम लिख लें, R2 and R3 should be connected. should be connected in parallel in parallel with R1 with R1 in series. तो पहले क्या करें हम R2 और R3 का parallel combination देख रहे हमें क्या मिलेगा? 1 अपॉन R' is equal to 1 अपॉन R2 प्लस 1 अपॉन R3. ठीक है? 1 अपॉन R' क्या हो जाएगा? 1 अपॉन 3 प्लस 1 अपॉन 6. 3 अपॉन R' is equal to 3 अपॉन 6. यानि कि अगर 3 1s are 3, 3 2s are 6 1 upon R' कितना आ गया? 1 upon 2 मतलब R' जो आ गया हमारा वो कितना आ गया? 2 1 ठीक है? अब हम क्या करें? कि R1 के साथ इसको series में connect कर दें, मतलब जो total resistance मिलेगा वो क्या मिलेगा हमें? R' plus R1 plus R' R' मतलब क्या हो जाएगा? R1 हमारा कितना है? 2 Ohm R' हमने कितना निकाला है? 2 Ohm मतलब total resistance कितना आ गया हमारा 4 Ohm इस बिएगा to get a total resistance of 4 Ohm we have to connect R2 and R3 in parallel with R1 in series अगरान मतलब हम इनको किस तभीके से connect करेंगे? circuit diagram में इस तरीके से यह हमारा क्या हो जाएगा? R1 और यहां से R2 और R3 कौन सा combination दे देंगे? parallel combination इस तरीके से यह R1 यह R2 यह R4 आगे हम इसको cell से की से connect करेंगे circuit diagram मतलब हमारा जो connection होगा यह इस तरीके से होगा R1 series में R2 और R3 parallel में अगर हम भी देखें कि अब हमें 1-1 कैसे get करना है तो अब भी हमें निकाल के देखां अगर हम इन तीनों को parallel combination में connect कर देंगे आप क्या करें? R1 R2 and R3 should be connected should be connected in parallel चिक्या? मतलब total resistance 1 हम get करने के लिए हमें R1, R2, R3 को किस combination में connect करना है? parallel combination में तो अब हम total resistance अगर obtain करें तो देखें 1 upon R1 मतलब 1 upon 2 plus 1 upon R2 plus 1 upon R3 R1 2 है, R2 3 हो, R3 6 हो अब अगर हम 2, 3, 6, 3, 2, 6, 6, 6, 1, 6 1 upon R2 1 upon R2 कितना आ जाएगा? 6 upon 6 मतलब 6, 1, 6 हो जाएगा ना? तो 1 upon R2 कितना आ गया? 1 तो R2 जो है यह है इन दो points की बीच में हमने इसे connect किया R1 R2 R3 इसको सर्टे डागराम में इस तरीकी से parallel combination में connect करेंगे तो यह हो गया हमारा कि हम 3 resistance को 2 ohm, 3 ohm, 6 ohm को total resistance ओप्टेंड करने के लिए 4 ohm और 1 ohm ओप्टेंड करने के लिए किस combination में connect करेंगे? तो A में हम क्या देंगे? series parallel combination अब भी के लिए हम क्या देंगे? parallel combination ठीक है? अब हमारा next numerical हम देखते हैं क्या है? अब हम next numerical देखते हैं तो next हमारा क्या है? what is the highest, the lowest, total resistance that can be secured by combination of 4 coils of resistance 4 ohm, 8 ohm, 12 ohm और 24 ohm question रिया कि अगर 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 को आगर कीक है? तो किस combination से हमें highest resistance lucence order किस combination से हमें lowest resistance तो जब भी हमने आपको पढल combination और series combination का video बढ़ाया हमने तो उसमें हमें अगर अरड है कि highest resistance option करने दूपंध के लिए हमें module resistance को किस combination में connect करना होता है报 और module resistance करने के लिए हमें resistance को किस combination में connect करना होता है? parallel combination में ना? तो हम solve करते हूं. हमें क्या obtain करने हैं? highest resistance. ठीक है? तो highest resistance is obtained when the quies are connected in series. given क्या है हमें? R1 given है. 4 ohm, R2 given है. 8 ohm, R3 given है. 12 ohm, and R4 कितना given है हमें? 24 ohm. एक एड़र हम करें? highest resistance obtain करना ना इमें. तो लिए हाइस्ट resistance is optimal. highest resistance अप्यम्ड होग का जबहाईं, coils, full coils दो ज़ी बैन है. when coils are connected in series. तो यह से connect करेंगे? Series combination R connected in Series टीक है? अब हमें क्या find करना है? Highest resistance Let it be R-H तो क्या हो जाएगा? Because Series combination में connect करें तो यह क्या हो जाएगा? R-1 plus R-2 plus R-3 plus R R1 कितना है हमारा? 4 हों plus 8 हों plus 12 हों plus 24 हों 8 हो 12, 12, 12, 12 24, 24 plus 24 that is highest resistance कितना आगया हमारा? 40 हों next, B में क्या? अब में क्या? now we have to find bluest resistance तो lowest resistance lowest total resistance find out करने के लिए हम क्या करेंगे? coils कुटीस combination में आग करेंगे parallel combination में तो लिख देंगे कि lowest resistance is obtained when coils are connected in parallel अब let it be R and हमने सब्सकर लिए तो यह क्या हो जाएगे? because parallelly connected 1 upon R1 plus 1 upon R2 plus 1 upon R3 plus 1 upon R2 R1 कितना गीवेन है? 4 1 upon 4 plus 1 upon 8 plus 1 upon R2 plus 1 upon R2 else यह 24 4 6 are 24 8 3 is 24 12 2 is 24 24 रंज़ा 24 अब कितना आ गया? 6 3 9 2 11 1 12 तो आरेल हमारा कितना आ जाएगा? यहां से क्योंकि 4 upon 12 यानि कि lowest resistance तो है वो कितना आ जाएगा? तो यहां लिख देंगे यहां से जो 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 गारेल लिए इस नोवेस्ट कितना आ गया है हमारा थाइस कितना आ गया है यह हमारा 2nd कर्षिटन आओ अभो हम बेसकस करेंगे 3rd कर्षिटन को नओ आओ अमारा मारा नेक्स क्या है जल्स द एक्व str egent इस जिस řाइस recommend the following तो में आपनेक्टेरें परॉमघुब A में 1 Ohm & 10 to the power 6Ohm और B में 1 Ohm 10 to the power 3 Ohm and 10 to the power 6Ohm इनको इन resistors को अब हम parallel combination में connect करें तो हमें equivalent resistances को जच्च करना हो तो देखते हम पराली बातो हम आफो एक जीज और लेदी बता चुके कि went 2 और more than 2 resistance आ हर कनेक्टेट इन पैरेलेल कंनेकेट कैसे 2 या 2nd से जादा resist DOUस्टेंशिस को अगलहा पैरेला कंजिट कोनेक्ट करते है तो क्या ऌता है या एक्विवेलेंट resistance हर स्नेस्टन स्मालस्ट Indignivisual resistance जो १। तो अगर हम 1 ohm और 10 to the power 6 ohm को connect करेंगे parallel combination में, 10 to the power 6 means 10 lakhs, तो 1 ohm और 10 lakhs हों को अगर हम parallel combination में connect करेंगे, तो less resistance को है, 1 ohm है, means तो इस condition में हमारी equivalent resistance आएगी, तो less than 1 ohm हों है, ऐसे ही अगर हम 1 ohm, 1000 ohm और 10 lakhs हों को, parallel combination में connect करेंगे, इसमें सबसे smallest resistance कौन साय है, 1 ohm, तो इस condition में भी जो हमारी equivalent resistance आएगी, वो 1 ohm से ही less आएगी, तो इसको हम swap करके दिखा रखेंगे, first condition अगर हम लें A, तो A में हमारा R1 कितना है, 1 ohm, R2 कितना है, 10 to the power 6 है, तो इस condition में अगर हम equivalent resistance find out करें, तो क्या होगा, 1 upon 1 plus 1 upon 10 to the power 6, that is 1 upon R is equal to 10 to the power 6, plus 1 upon 10 to the power 6, अब दो 1 upon R is equal to 10, so 10 to the power 6 plus 1 कितना है, 1, 2, 3, 4, 5, 1, और 10 to the power 6 means 1 और 6, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 5, 6, अब A extract is equal to क्या हो जाएगा, ये धकर चोड़े देगा, और ये नीचे होगा, अगर हम इसको solve करेंगे, तो हमारा कितना हैगा, 0.99? फिक है, ये approximately होगा, किसके बन होगा, कि एप्रॉक्स होगा, ठीक है, यानि कि जो हमारा एक्विवेलेंट रेजिस्टेंस आया है, वो क्या है, एप्रॉक्सिमेटली बन होगा है, that is less than बन होगा है, लिख देंगे, that is equivalent resistance is approximately, that is, condition में जो हमारे एक्रॉक्विवेलेंट रेजिस्टेंस, एक्रॉपिवेलेंट रेजिस्टेंस। इंदिटली 1, but less than 1, ठीक है? Less than 1, मतलब एकिवेलन रेस्टेन शोले है, वो क्या है मारा? 1 ओं से less है, ठीक है? अब अगर हम सेकंड कंडिशन लेलें, सेकंड कंडिशन में हमें 1 ओं, 1 थाउजन ओं 1, 10 to the power 6 हों, that is 10 lakhs, उनको पैरली कनेक कना है, तब इस कंडिशन में हमें इक्रिवेलन रेस्टेन को ज़स्ट करें तो क्या हो जाएगा? 1, R2 क्या है? 10 to the power 3 और R3 क्या है? 10 to the power 6 मतलब 1 पॉन, 1000, प्लेस बान पॉन, 10 lakh यहां किया जाएगा 10 leg, यहां किया जाएगा 1,000, यहां किया जाएगा 1,000, अगर मैं इसको add कर दें, तो किया हो जाएगा 1,000, 1,000, 1,000, अगर मैं equivalent resistance, अगर मैं equivalent resistance, फाइन करना है तो क्या हो जाएगा, यह हमारा लटका चांइगा 7, मेंस अगर हम इसको solve करेंगे तो हमारा equivalent resistance क्या आएगा जाने कि क्या होगा approximately 1 होगा इस condition में भी मेंस इस condition में भी जो equivalent resistance होगा वो क्या होगा तो यह रहे हमारे NCRT टेक्स्ट बुक के questions नेक्स्ट वीडियो में हम न्योटोपक के साथ आते हैं